नमस्कार। प्रश्न बैंक हल कक्षा दसवीं विज्ञान में भाग तीन का हम अध्ययन करेंगे। लेते हैं चैप्टर नंबर इलेवन, मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा। तो इलेवन में देखिए, सही विकल्प चुनकर उत्तर हमें देना है। इंद्रधनुष बनने का कारण है, किस कारण से इंद्रधनुष बनता है? वर्ण विक्षेपण के कारण इंद्रधनुष बनता है। दूसरा है, प्रकाश के विक्षेपण से प्राप्त सात रंगों के समूह को कहते हैं, क्या कहते हैं? स्पेक्ट्रम कहते हैं। ऑप्शन नंबर ब यहाँ पर सही है। आकाश के नीले रंग का कारण है, नीले रंग का कारण क्या है? प्रकाश का प्रकीर्णन है। ऑप्शन नंबर अ सही है। चौथा है, गहरे समुद्र में जल का रंग नीला दिखाई देने का कारण है, यह कारण भी प्रकाश का प्रकीर्णन है। पांचवा है, प्रिज्म के दो फलकों के बीच का कोण कहलाता है, क्या कहलाता है? प्रिज्म कोण कहलाता है। प्रिज्म में दो फलकों के बीच का कोण प्रिज्म कोण कहलाता है। वर्ण विक्षेपण होता है, किसमें होता है? प्रिज्म में होता है। आकाश के नीले रंग का कारण है, फिर से देखिए, आकाश के नीले रंग का कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह है, कहाँ पर बनता है प्रतिबिंब? रेटिना में बनता है। ऑप्शन नंबर ब सही है। दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए उपयोग किया जाने वाला लेंस है, कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस है दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए। मानव नेत्र में उपस्थित लेंस है, कौन सा है? उत्तल लेंस है। अब लेते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। प्रिज्म द्वारा खालिस्तान रंग की प्रकाश किरण का विचलन सर्वाधिक होता है, किस रंग की किरण का होता है? बैगनी रंग का होता है। बैगनी रंग की किरण का विचलन सर्वाधिक होता है। फिर दूसरा है, मानव नेत्र में प्रकाश एक पतली झिल्ली से होकर प्रवेश करता है जिसे खालिस्तान कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम? उसे हम कार्निया कहते हैं। तो यहाँ लिख देंगे कार्निया। तीसरा देखिए, दूरदृष्टि दोष का निवारण नेत्र गोलक का खालिस्तान हो जाना है। क्या हो जाना है? बहुत छोटा, यहाँ पर आ जाएगा बहुत छोटा हो जाना है। क्यों होता है दूरदृष्टि दोष? इसका कारण है कि नेत्र गोलक बहुत छोटा हो जाता है। फिर देखिए, आंख के रंगीन भाग को खालिस्तान कहते हैं, क्या कहते हैं? आइरिस। ये आ गया आइरिस।
पांचवा नंबर है, मानव नेत्र का खालिस्तान नेत्रदान में दान किया जाता है। कॉर्निया दान किया जाता है, यहाँ जाएगा कॉर्निया। छठवां नंबर है, आँख के बीच के छिद्र को खालिस्तान कहते हैं। क्या कहते हैं? प्यूपिल कहते हैं, प्यूपिल कहते हैं। अब सही जोड़ी हमें बनाना है। सही जोड़ी बनाइए, कॉलम अ से कॉलम ब को मिलाना है या कॉलम ब के स्थान पर सही उत्तर हमें लिखना है परीक्षा में। देखिए पहला, नेत्र रोग। नेत्र रोग क्या है? कम प्रकाश में धुंधला दिखना। क्या है? नेत्र रोग है एक प्रकार का। फिर टिंडल प्रभाव क्या है? टिंडल प्रभाव है घने जंगल के वितान से सूर्य प्रकाश का गुजरना। क्या है? टिंडल प्रभाव है। फिर तीसरा देखिए, आकाश का नीला रंग। आकाश का नीला रंग प्रकाश का प्रकीर्णन, तीसरी बार आ चुका। तारों का टिमटिमाना क्या है? वायुमंडलीय अपवर्तन है। और प्राकृतिक स्पेक्ट्रम क्या है? इंद्रधनुष एक प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है। एक शब्द या वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला है, कम प्रकाश में पुतली पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब प्रकाश कम होता है तो परितारिका फैल कर पुतली को बड़ा बना देती है। हम लिख देते हैं कि परितारिका फैलकर पुतली को बड़ा बना देती है, बड़ा बना देती है। इससे क्या होगा? बड़ा बना देगी तो अधिक प्रकाश प्रवेश करेगा, जिससे आँख में, आँख में अधिक प्रकाश प्रवेश कर सके, अधिक प्रकाश प्रवेश कर सके। और अधिक प्रकाश प्रवेश कर सकेगा तो अधिक अच्छे से हम स्पष्ट देख पाएंगे। तो यहाँ हो गया परितारिका फैलकर पुतली को बड़ा बना देती है, जिससे आंख में अधिक प्रकाश प्रवेश कर सके। ठीक है, अब दूसरा लेते हैं, नेत्रदान में कितना समय लगता है? तो नेत्रदान में दस से पंद्रह, दस से पंद्रह मिनट का समय लगता है नेत्रदान में। रेटिना पर प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो रेटिना पर प्रतिबिंब कैसा बनेगा? वास्तविक और उल्टा, वास्तविक और उल्टा। चलिए अब अगला ले लेते हैं। तारों के टिमटिमाने का मुख्य कारण क्या है? अभी हमने किया वायुमंडलीय अपवर्तन। क्या कारण है? वायुमंडलीय अपवर्तन।
और अंतिम है, निकट दृष्टि दोष युक्त नेत्र के लिए प्रतिबिंब कहाँ बनता है? निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति जो है केवल निकट की वस्तुएं ही देख पाता है, दूर की वस्तुएं वह नहीं देख पाता है, तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? वह दूर की वस्तु को नहीं देख पा रहा है, अतः दूर रखी किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर ना बनकर, रेटिना पर ना बनकर रेटिना के सामने बन जाता है, रेटिना के सामने बनता है। इसके कारण वह दूर की वस्तुओं को नहीं देख पाता है। अब लेते हैं चैप्टर नंबर ट्वेल्व, विद्युत। ब्लूप्रिंट के अनुसार इस पाठ से छह अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे, दो अंक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे, दो अंक तथा दो प्रश्न दो दो अंक के होंगे। सही विकल्प चुनिए। सही विकल्प में पहला है, निम्नलिखित में से कौन सा संबंध ओम का नियम नहीं है? कौन सा ओम का नियम नहीं है? तो देखिए हम यहाँ पर देख लेते हैं कि V समानुपाती I तो है, V समानुपाती I है ना, फिर V बराबर I R भी है, उपयुक्त सभी तो हम कह नहीं सकते, कौन सा नहीं है? V square upon I is equal to नियतांक, यह नहीं है। फिर दूसरा लेते हैं, अमीटर को परिपथ में सदा कैसे संयोजित किया जाता है? अमीटर को सदैव श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। क्या है प्रतिरोध का मात्रक? ओम। चौथा देखिए, 50 वाट 250 वोल्ट के एक लैंप में प्रवाहित विद्युत का मान है, कितनी विद्युत प्रवाहित होगी? तो यहां पर आ जाएगा 0.2 एम्पियर। पांचवा है, यदि विभवांतर को वोल्ट में तथा धारा को एम्पियर में मापें तो शक्ति का मात्रक होगा। शक्ति का मात्रक क्या होगा? यहां पर आ जाएगा वोल्ट एम्पियर। छठवां है, एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं? 746 वाट होते हैं। विभवांतर मापन यंत्र है, विभवांतर हम किस में मापते हैं? वोल्ट मीटर में मापते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है, किसी तार का प्रतिरोध उसकी लंबाई के खाली स्थान होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। क्या हो जाएगा? अनुक्रमानुपाती।
होता है। फिर दूसरा है, एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध खाली स्थान होता है। आदर्श अमीटर है तो उसका प्रतिरोध शून्य होता है। फिर देखिए, फ्यूज को किसी संयंत्र के साथ खालिस्तान क्रम में जोड़ा जाता है। किस क्रम में जोड़ते हैं फ्यूज को? श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। फिर चौथा देखिए, अधिक विभवांतर प्राप्त करने के लिए सेलों को खालिस्तान क्रम में जोड़ते हैं। किस क्रम में जोड़ते हैं? श्रेणी क्रम में ही जोड़ते हैं। फिर पांचवा नंबर है, प्रतिरोधकों के श्रेणी क्रम में जुड़े होने पर खालिस्तान के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। धारा के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। फिर देखिए, घरों में सभी विद्युत उपकरण खालिस्तान क्रम में जोड़े जाते हैं। किस क्रम में जोड़े जाएंगे? समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। तो अब लेते हैं नेक्स्ट चैप्टर। यहाँ पर आ जाता है चैप्टर नंबर थर्टीन, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। सही विकल्प देखते हैं। लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान, लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान बहुत अधिक बढ़ा हुआ। ऑप्शन नंबर स सही है। समान चुंबकीय ध्रुव करते हैं, क्या करते हैं? प्रतिकर्षित होते हैं। ऑप्शन नंबर ब सही है। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं, क्या होती हैं? बंद वक्र होती हैं। ऑप्शन नंबर स। स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं, कैसे बनाए जाएंगे? इस्पात के बनाए जाएंगे। ऑप्शन नंबर स सही है। फिर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर उसके चारों ओर खाली स्थान उत्पन्न हो जाता है। क्या उत्पन्न हो जाता है? चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। फिर दूसरा है, चुंबकीय क्षेत्र एक खालिस्तान राशि है क्योंकि इसमें परिमाण एवं दिशा दोनों होते हैं। परिमाण और दिशा दोनों होने पर राशि कौन सी होती है? सदिश राशि होती है। अध्याय पंद्रह, हमारा पर्यावरण। ब्लूप्रिंट के अनुसार इस पाठ से तीन अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे। एक अंक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे तथा एक प्रश्न दो अंक का पूछा जाएगा। सही विकल्प चुनिए। निम्न में से कौन से समूह में केवल जैव निम्नीकरण पदार्थ है? जैव निम्नीकरण पदार्थ क्या होते हैं? वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम अर्थात जीवाणुओं, बैक्टीरिया द्वारा अपघटित हो जाते हैं, अपघटित हो जाते हैं, वे कहलाते हैं जैव निम्नीकरण पदार्थ।
तो देखिए हम पढ़ते हैं नीचे ऑप्शन, घास, पुष्प तथा चमड़ा, ये तो अपघटित हो जाएंगे बैक्टीरिया या जीवाणु आदि के द्वारा। फलों के छिलके, केक एवं नींबू, यह भी विघटित हो जाएंगे। फिर देखते हैं केक, लकड़ी एवं घास, यह भी विघटित हो जाएगा। ये तीनों ऑप्शन अ, स और द जैव निम्नीकरण पदार्थ के हैं। केवल जैव निम्नीकरण पदार्थ किसमें नहीं है? घास, लकड़ी तो जैव निम्नीकरण पदार्थ है, लेकिन प्लास्टिक जैव निम्नीकरण पदार्थ नहीं है। अर्थात यहाँ पर अ, स और द ऑप्शन सही है। फिर देखिए प्रश्न क्रमांक दो है, निम्नलिखित में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं? आहार श्रृंखला का निर्माण कौन करते हैं? ऑप्शन ब यहाँ सही है, घास, बकरी तथा मानव। फिर लेते हैं तीसरा, किसी पारितंत्र के घटक हैं। किसी पारितंत्र के घटक हैं उत्पादक, हाँ, उपभोक्ता, हाँ, अपघटक, यानी उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर है। फिर देखिए चौथे नंबर का वस्तुनिष्ठ है, हरे पौधे किस पोषी स्तर में आते हैं? तो हरे पौधे किस पोषी स्तर में आते हैं? प्रथम पोषी स्तर में आते हैं। पांचवा है, एक पारितंत्र में मानव है, मानव क्या है? सर्वाहारी है, ऑप्शन द सही है। ऊर्जा का पिरामिड होता है सदैव सीधा, ऑप्शन नंबर अ सही है। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाला रसायन खाली स्थान है, सी एफ सी है, तो उसे हम क्या बोलेंगे? सी एफ सी या क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। फिर देखिए दूसरा है, विभिन्न जैविक स्तरों पर भाग लेने वाले जीवों की एक ऐसी श्रृंखला जिसमें एक जीव दूसरे जीव को अपना आहार बनाता है, खालिस्तान कहलाती है, आहार श्रृंखला कहलाती है, आहार श्रृंखला कहलाती है। तो आहार श्रृंखला हो गई। अब देखते हैं तीसरे नंबर में क्या आएगा। जीवाणु और कवक जैसे सूक्ष्म जीव खालिस्तान कहलाते हैं, अपमार्जक कहलाते हैं, अपमार्जक। चौथा है, वर्षा के पानी को एकत्रित करना व इसे उपयोग में लाना खालिस्तान कहलाता है, वर्षा जल संग्रहण, वर्षा जल संग्रहण, वर्षा जल संग्रहण।
अब देखिए पांचवा नंबर क्या है, हरे पौधे खाली स्थान कहलाते हैं। क्या कहलाएंगे हरे पौधे? उत्पादक कहलाते हैं, उत्पादक कहलाते हैं। छठवां नंबर, एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर के लिए ऊर्जा का स्थानांतरण खालिस्तान प्रतिशत होता है, दस प्रतिशत होता है। अब लेते हैं अध्याय सोलह। ब्लूप्रिंट के अनुसार एक अंक का वस्तुनिष्ठ प्रश्न यहाँ से आएगा, सही विकल्प चुनना है। लेते हैं पहला, निम्न में से प्राकृतिक स्रोत कौन सा नहीं है? कौन सा प्राकृतिक स्रोत नहीं है? तो देखिए मृदा तो प्राकृतिक स्रोत है, जल भी प्राकृतिक स्रोत है, पवन भी प्राकृतिक स्रोत है, कौन सा नहीं है? विद्युत प्राकृतिक स्रोत नहीं है। दूसरा प्रश्न है, विश्व में सबसे तेजी से कम होने वाला प्राकृतिक संसाधन है। सबसे तेजी से कौन सा प्राकृतिक संसाधन कम हो रहा है? वन कम हो रहे हैं। ऑप्शन नंबर ब सही है। प्राकृतिक स्रोत वे वस्तुएं हैं जो क्या हैं, जो प्रकृति का एक उपहार हैं, जो मानव जाति के लिए बहुत लाभदायक हैं। ऑप्शन नंबर ब सही है। गंगा नदी में प्रचुर मात्रा में कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया के पाए जाने का मुख्य कारण है। क्या है मुख्य कारण? अध जले शवों को जल में प्रवाहित करना। ऑप्शन नंबर अ सही है। पांचवा है, गंगा सफाई योजना प्रारंभ की गई थी। कब प्रारंभ की गई थी गंगा सफाई योजना? सन उन्नीस सौ पचासी में। चिपको आंदोलन संबंधित है। चिपको आंदोलन वन संरक्षण से संबंधित है। हाँ, अब लेते हैं एक वाक्य में उत्तर दीजिए। गंगा प्रदूषण का एक प्रमुख कारण लिखिए। तो गंगा प्रदूषण के कई कारण हैं, तो एक प्रमुख कारण हम क्या लिख देंगे? सीधे सीधे लिखेंगे औद्योगिक कचरा। यहाँ लिख देंगे औद्योगिक कचरा। इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हैं, शवों का बहाना, फिर निकट रहने वाले लोगों का नहाना, कपड़े धोना, सार्वजनिक शौच की तरह उपयोग करना। इस तरह से यहाँ पर औद्योगिक प्रदूषण मुख्य कारण हमने लिख दिया। फिर देखिए दूसरा नंबर, बंगाल के उस वन का नाम क्या है जिसे संरक्षित सर्वश्रेष्ठ वन का उदाहरण माना जाता है? तो क्या है उस वन का नाम? उस वन का नाम है अराबाड़ी। अराबाड़ी, तो यहाँ पर आ गया अराबाड़ी। फिर तीसरा देखिए, अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार किससे संबंधित है? किससे संबंधित है यह पुरस्कार? वन संरक्षण से संबंधित है। तो हम यहाँ लिख देंगे अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार वन संरक्षण एवं विकास, वन संरक्षण एवं विकास के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य हेतु, उत्कृष्ट कार्य हेतु दिया जाता है। ये लिख दिया हमने। अब है कॉलीफॉर्म जीवाणु मानव शरीर में कहाँ पाया जाता है? कहाँ पाया जाता है? तो यह जीवाणु पाया जाता है आंत में। अब अंतिम है प्राकृतिक संसाधनों के अंधाधुंध दोहन का एक प्रमुख कारण क्या है? बहुत सारे कारण हैं। तो तेजी से बढ़ता नगरीकरण एक कारण लिख दिया, नगरीकरण। फिर और क्या है कारण? जनसंख्या वृद्धि, बहुत ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि हो रही है, इसके कारण भी प्राकृतिक संसाधनों का अंधाधुंध दोहन हो रहा है। तो विज्ञान से संबंधित यह भाग तीन यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।